rajma chawal की रेसिपी तो आपने कई बार बनाई होगी और खाई होगी, पर आज मैं इसे बनाऊंगी एकदम नए तरीके से। अगर आपको जल्दी से rajma chawal बनाना है तो इस तरह से एक पॉट में हम इसे बनाना बताएंगे और बहुत ही झटपट ये बनकर तैयार हो जाता है। बहुत ही टेस्टी मसालेदार rajma. साथ में बनाएंगे खिला खिला jeera rice. यहाँ आप देख सकते हैं कि rajma का टेक्सचर कितना सुंदर है और इसे देखकर ही मुंह में पानी आ जाता है। तो चलिए देख लेते हैं कि rajma कैसे बनाया जाता है और jeera rice कैसे बनाया जाता है। तो इसके लिए मैंने rajma को भीगने के लिए छोड़ दिया था आठ से दस घंटे के लिए। अब हम ले लेते हैं टमाटर। तो टमाटर को मैंने ब्लांच कर लिया, इसका छिलका निकाल कर इसे हम मैश कर लेते हैं। टमाटर को मैंने इस तरह से यूज़ किया है। अब हम ले लेते हैं खड़े मसाले। तो छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, जीरा और यहाँ मैं ले रही हूँ काली मिर्च, तेज़पत्ता। ये खड़े मसाले हो गए हमारे। अब हम ले लेते हैं एक कुकर। कुकर में डाल देते हैं तेल, क्योंकि हम इसे one pot recipe बनाने वाले हैं इसका, तो इसलिए हम इसे कुकर में बनाएंगे। अब हम तेल गर्म हो जाने के बाद डाल देते हैं खड़े मसाले और खड़े मसालों को थोड़ा सा हम भून लेते हैं। गैस की फ्लेम को लो रखेंगे। अब हम डाल देते हैं इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च और साथ में डाल देते हैं ये बड़े टुकड़ों में कटी हुई प्याज। मैंने इसे इसलिए बोला कि झटपट बन जाता है क्योंकि हमें इसे फाइनली चॉप नहीं करना है, कोई चीज़ को ज़्यादा हमें बारीक नहीं काटना है, इससे टाइम भी बचेगा हमारा और फटाफट हमारी रेसिपी बनकर तैयार हो जाएगी। तो इस तरह से हमने बड़े टुकड़ों में प्याज को काट लिया है और इसके बाद हम इसे भून लेते हैं प्याज को और प्याज का कलर हमें ब्राउन करना है। तो इसी तरह से अब हमने गैस की फ्लेम को मीडियम कर दिया है। यहाँ मैं थोड़ा सा और अच्छा फ्लेवर लाने के लिए यूज़ कर रही हूँ ये कड़ी पत्ते। फ्रेश कड़ी पत्ते बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इस तरह से डालने में मसालेदार सब्जी में मैं ज़रूर यूज़ करती हूँ, बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ प्याज भूनते हुए प्याज का कलर चेंज हो गया है, पूरी तरह से ब्राउन भी नहीं हुआ है और कच्चा भी नहीं है, हल्का सा रेडिश कलर हो गया है। तब हम इसमें डाल देते हैं अदरक लहसुन का पेस्ट। और अदरक लहसुन का पेस्ट कैसे बनाया जाता है इसकी रेसिपी हमने पहले ही अपलोड कर रखी है, तो आप जाकर देख सकते हैं। अच्छे से प्याज के साथ में अदरक लहसुन के पेस्ट को भून लेते हैं और अच्छे से पेस्ट को भूनने के बाद हम इसमें डाल देते हैं कुछ सूखे मसाले, बेसिक सूखे मसाले डालना है। तो मैं यहाँ डाल देती हूँ हल्दी पाउडर। इसके बाद ले लेते हैं दो चम्मच धनिया पाउडर। अब हम इसमें डाल देते हैं लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा जैसे भी आपको खाना हो। अब हम इसमें डाल देते हैं एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और कश्मीरी लाल मिर्च को भी अच्छे से भूनेंगे ताकि जब सब्जी हमारी जब बन जाएगी तो इसका रोगन बहुत अच्छा आएगा। इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं टमाटर, हमारे मैश किए हुए टमाटर। टमाटर को इस तरह से हमने डाला है, इसलिए ज़्यादा हमें मसाला भूनने की ज़रूरत नहीं है।
स्वाद के अनुसार डाल देते हैं नमक। और इस तरह से टमाटर डालने में ज़्यादा भूनने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर हम इसे ऐसे ही डालते या पेस्ट बनाकर डालते या कट करके डालते तो ज़्यादा भूनने में हमारा टाइम भी जाता। तो इस तरह से ये सब्ज़ी हमारी झटपट बनकर तैयार हो जाती है। एक मिनट के लिए हम इसे ढक देते हैं और मसाले को थोड़ा सा पकने देते हैं। एक मिनट के बाद आप देख सकते हैं कितना अच्छा रोगन आया है, मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं हमारे भीगे हुए rajma. और rajma डालने के बाद भी सब्जी को थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं। अब हम इसमें डालेंगे कुछ और मसाले जो हमारी सब्जी को और ज़्यादा टेस्टी बनाएंगे। तो मैं इसमें डाल देती हूँ चाट मसाला पाउडर आधा चम्मच और आधा चम्मच डालेंगे किचन किंग मसाला। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है इससे। साथ में डाल देते हैं गरम मसाला पाउडर। और अब हमने यहाँ ली है कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है सब्जी में, तो इसे ज़रूर डालें। कसूरी मेथी हमने घर में ही बनाई है, मेरे चैनल पर आप जाकर देख सकते हैं कसूरी मेथी कैसे बनाते हैं। और अब इसे हम दो मिनट के लिए ढक देते हैं बस। दो मिनट के बाद देख सकते हैं यहाँ कितनी अच्छी तरह से सब्जी में पूरी तरह से मसाला अच्छे से भुन चुका है, rajma में अच्छी तरह से मसाला लग चुका है। तब हम इसमें डाल देते हैं पानी। पानी मैं यहाँ थोड़ा सा ज़्यादा डालूंगी क्योंकि rajma हमारे अभी पकेंगे, पकने में थोड़ा सा ज़्यादा इसमें पानी लगता है क्योंकि rajma रूखे रहते हैं और टाइम भी ज़्यादा लेते हैं पकने में। तो मैं यहाँ थोड़ा सा पानी ज़्यादा डाल रही हूँ। अब हम कुकर का ढक्कन लगाकर पाँच से छः सीटी आने तक प्रेशर कुक कर लेते हैं। तब तक हम बना लेते हैं चावल। तो jeera rice आज हम बनाने जा रहे हैं। तो jeera rice बनाने के लिए मैंने यहाँ हमारे घर में जो रेगुलर यूज़ होते हैं उस चावल को ले लिया है। आप कोई भी चावल ले सकते हैं जो भी आपके घर में यूज़ होते हैं, बासमती चावल भी ले सकते हैं। अब कुकर में डाल दिया है एक चम्मच घी और एक चम्मच हम इसमें डाल देते हैं जीरा, क्योंकि jeera rice बना रहे हैं तो थोड़ा सा इसमें जीरा ज़्यादा लगेगा। जीरा को चटकने देंगे। इसके बाद हम इसमें धोए हुए हमारे चावल डाल देते हैं। चावल को भिगोना नहीं है, धोकर डाल देना है। तो इस तरह से हमने चावल को डाल दिया है और चावल को जीरे के साथ में, घी के साथ में थोड़ा सा भूनना है। भूनने से चावल का टेक्सचर भी बहुत अच्छा आता है बनने के बाद में और टेस्ट भी बहुत अच्छा आ जाता है। तो इस तरह से थोड़ा सा हमें भूनना है, एक मिनट, आधा एक मिनट के लिए भून लेना है। और भूनने के बाद हम इसमें डाल देते हैं पानी। तो हमने जितना चावल लिया है उसका हमें, क्योंकि हम प्रेशर कुक कर रहे हैं तो एक कप चावल में डेढ़ कप पानी लगेगा। अगर आप इसे खुले में बना रहे हैं तो दो कप पानी आप इसे इसमें ले सकते हैं। तो क्योंकि हम प्रेशर कुक कर रहे हैं तो डेढ़ कप हमने इसमें पानी डाल दिया है। और पानी डालने के बाद बस इसमें कुछ नहीं डालना है। आप चाहे तो नमक डाल सकते हैं, मैंने इसमें नमक वगैरह कुछ नहीं डाला है। और अब हम इसका लगा देते हैं ढक्कन और दो सीटी आने तक इसे हम प्रेशर कुक कर लेते हैं। तो यहाँ हमारे चावल भी तैयार हो चुके हैं। चावल प्रेशर कुक होकर और अपने आप में ठंडे भी हो चुके हैं। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से चावल बनकर तैयार हुए हैं, एकदम खिले खिले चावल बने हुए हैं। और चावल बनाने के बाद हम देख लेते हैं हमारी सब्जी को। तो सब्जी भी देख लीजिए आप यहाँ चार से पाँच सीटी आने के बाद गैस को हमने बंद कर दिया था। अब हम गैस को फिर से चालू कर देते हैं ठंडा होने के बाद कुकर, और थोड़ा सा हम इसे ऐसे ही दो तीन मिनट के लिए खुले में पका लेते हैं। अगर आपको लगता है कि rajma नहीं पके हैं तो आप इसमें और सीटी लगाकर rajma पका सकते हैं। लास्ट में हम इसमें डाल देते हैं फ्रेश कटी हुई हरा धनिया और अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद यहाँ हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है rajma chawal. आप भी अपने घर में ज़रूर बनाइए इस तरह से झटपट बन जाने वाली बहुत ही टेस्टी मसालेदार rajma और jeera rice. तो इसी तरह से आप भी अपने घर में ज़रूर बनाइए rajma chawal. मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिए। rajma chawal को हम लच्छा प्याज के साथ परोसने वाले हैं। लच्छा प्याज और सिरका प्याज की रेसिपी हम पहले ही अपलोड कर चुके हैं अपने चैनल पर, तो आप जाकर देख सकते हैं कि इसे कैसे बनाया जाता है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ में।